IT sector से रिलेटेड एक डेट फ्री penny stock लाया हूँ। डेट फ्री तो नहीं कह सकते, लेकिन ऑलमोस्ट डेट फ्री कह सकते हो तुम। यहाँ पर देख सकते हो e governance project, ICT education project, software design development, electronic media, IT and media training and learning solutions, wind power generation जैसे बड़े बड़े सेक्टर में ये काम करता है। और मजे की बात तो ये है कि बीएसई और एनएसई दोनों पर लिस्टेड है स्टॉक। तुम देख सकते हो इतना छोटा स्टॉक है और बीएसई और एनएसई दोनों पर लिस्टेड है, मतलब दोनों इंडिया के मेजर स्टॉक एक्सचेंजेस पर लिस्टेड है। तो क्या ही कहने इस स्टॉक के, बट थोड़े से प्रोज और कॉन्स दोनों हैं, तो वो सारी चीजें देख के चलना। बुक वैल्यू यहाँ पर 16 की चल रही है। तुम अगर पीई देखो ना, पीई रेशियो 25 है। अगर तुम मेरे को, मैं तुमको पीई दिखाता हूँ, यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर पीई क्या दिख रही है, 25 की पीई दिख रही है। बट तुम सेक्टर की पीई देखो तो सेक्टर यहाँ पर तुम्हें महंगा दिख रहा है, मतलब सेक्टर 80 का दिख रहा है तुम्हें, 80 के महंगा दिख रहा है, और स्टॉक यहाँ पर 30 पी का पीई का दिख रहा है, मतलब स्टॉक सस्ता दिख रहा है तुम्हें। मतलब अब ये 30 से 80 भी चले जाएगा ना तो कितना अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। मतलब तुम्हें सेक्टर से कम दाम में मिल रहा है स्टॉक। अब वो कम दाम में अच्छा स्टॉक है या बुरा स्टॉक है ये तो हमें स्टॉक देख के ही पता चलेगा, क्योंकि सेक्टर से कम दाम में मिल रहा है तो वो दो टाइप के हो सकता है। अगर तुम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखो तो वो बाद में देखेंगे हम। और यहाँ पर प्रोज में देख सकते हो तुम, कंपनी डेट फ्री है, कंपनी ने डेट रिड्यूस किया है, और कैसे रिड्यूस किया है वो भी हम आगे देखेंगे। देख सकते हैं बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रहा है। किसी भी स्टॉक को वॉरेन बफे जी कहते हैं कि उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे खरीद लो और फिर उसके ऊपर भेज दो। वैसे तो उन्होंने वो बहुत पहले कहा था, वो पहले ऐसा किया करते थे, बट उन्होंने कहा है कि तुम्हें कभी भी खरीदना है तो इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे खरीदना है, तो ये इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे मिल रहा है। और अगर तुमने इसके पाँच सौ रुपये भी मात्र लगा दिए ना तो तुम्हारा कितना बड़ा इन्वेस्टमेंट हो सकता है तुम देख सकते हो। स्टॉक यहाँ पर जो कंपनी है ना, यहाँ पर हेल्दी डिविडेंड पे आउट देता है दो सौ तीस परसेंट का। मतलब तुम समझ सकते हो, छोटी company, penny stock company, small cap company और डिविडेंड भी देता है। तुम देख सकते हो कितने बड़े बड़े धमाके कंपनी कर रही है। आपको पता है IT sector कितना बूम पे चल रहा है और चलने वाला है। ये सारी चीजें एक ही कंपनी में तुम्हें दिख रही है। कंपनी ने थोड़ा सा सेल्स ग्रोथ यहाँ पर कम किया है और वो क्यों किया है वो भी हम आगे देखेंगे। कंपनी के डेटा डे हाई है, कंपनी का अर्निंग है ना वो यहाँ पर अदर इनकम से इंक्लूड होती है, वो तो हम आगे देख ही लेंगे यहाँ पर रिजल्ट के टाइम पे। बट तुम देखो तो तुम्हारा थोड़ा सा डेटा डे हाई दिख रहा है, बट IT जैसी कंपनी तुम्हें इतने छोटे दाम पर डिविडेंड भी दे रही है, एनएसई और बीएसई दोनों पर लिस्टेड है। बट मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि बिना सोचे समझे यहाँ पर इन्वेस्ट मत करना, पहले वीडियो को पूरा देख लो, नहीं तो फिर कई सारे लोग नाम देख के यहाँ पर चले जाते हैं और इन्वेस्ट कर देते हैं, इसीलिए मैं नाम नहीं दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर तुम देखो ना तो शेयर भी यहाँ पर तुम्हें अच्छा खासा दाम पर मिल रहा है। यहाँ पर अगर तुम देखो तो चौथे प्राइस पर मिल रहा है, यहाँ पर अपने कंपेटिटर्स से फोर्थ रैंक पर मिल रहा है। तुम देखोगे एपटेक सेकंड रैंक पर है। एपटेक जिसको नहीं पता हो मैं बता दूं, यहाँ पर राकेश झुनझुनवाला जी की कंपनी है, ये राकेश झुनझुनवाला जी की एपटेक कंपनी है, उसके नीचे मिल रहा है। मतलब तुम समझ सकते हो कितना ऊपर मिल रहा है, मतलब एकदम बीच में वन से लेके सेवन नंबर तक इस सेक्टर में सबसे ऊपर यहाँ पर जो है वो एनआईटी है, उसके बाद एपटेक है, जी लर्न है, फिर ये कंपनी आ जाती है। फिर अगर तुम देखो ना क्वार्टरली रिजल्ट, क्वार्टरली रिजल्ट यहाँ पर उसने पेश किया है, सितंबर क्वार्टर से थोड़ा सा मतलब दिखाया है ऐसा। अगर तुम देखोगे कब से, दिसंबर क्वार्टर से लगातार इनके सेल्स इंक्रीज हुए जा रहे हैं। दिसंबर क्वार्टर में इन्होंने सेल्स अपने इंक्रीज किए, फिर बाद में यहाँ पर मार्च क्वार्टर में, जून क्वार्टर में, ऑल दो अगर हम थोड़ा सा पीछे डेटा देखें तो हमें फोर से यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट होता हुआ दिखा है, ठीक है। तो यहाँ पर दिसंबर क्वार्टर की हालत सेल्स की इसकी थोड़ी सी ख़राब थी, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कंटिन्यूस ग्रोथ नहीं है, जो यहाँ पर छोटा सा penny stock है, हम इससे एक्सपेक्ट भी क्या कर सकते हैं। बट स्टिल अगर तुम देखो तो ग्रोथ हमें दिख रही है, हमारी आंखों के सामने ग्रोथ है। अगर तुम देखो यहाँ पर 2019 से डेटा कंपेयर करो, चार करोड़ का, फिर three point nine one, three point nine five, और अभी देखो यहाँ पे तो असली खेल शुरू हुआ है। हमें दिख रहा है कि मार्च 2020 में कोरोना आया था, उसके बाद यहाँ पर जून 2021 में भी इसने यहाँ पर सेल्स दिया है, और वो भी इंक्रीमेंट में सेल्स दिया है। अगर तुम देखोगे 10 लाख के इंक्रीमेंट में सेल्स दिया है, जो यहाँ पर स्टॉक को बहुत ही अच्छी चीज़ बनाती है। 10 लाख नहीं 12 लाख के इंक्रीमेंट में दिया है। फिर उसके बाद फिर से सितंबर में इंक्रीमेंट हुई सेल्स में, फिर से इंक्रीमेंट हुई, थोड़ा सा डिक्रीमेंट हुई यहाँ पर दिसंबर में, थोड़ा सा वीक गया। बट अगर तुम दिसंबर को हटा दो ना तो तुम्हें दिखेगा कि मार्च में है ना इधर से भी ज़्यादा हुआ है। मतलब तुम मेरी बातों की गहराई को समझो, मतलब सितंबर में चार का हुआ था, जैसा कि यहाँ पर हमें तीन तीन अठारह एट्टी वन का होते हुए दिखा, तो हमें लगा था कि फिर से यहाँ पर थोड़ा सा नीचे चले जाएगा एंड then जाएगा, कंसोलिडेट करेगा, बट नहीं हुआ। उसने यहाँ पर सितंबर क्वार्टर के मुकाबले ऊपर दिया है, और फिर उसके बाद फिर से अभी जून क्वार्टर में और ऊपर दिया है। मतलब सेल्स हमें ग्रोथ होते हुए दो होते हुए दिख रही है। Although expenses are also growing, but हमें मार्च क्वार्टर के मुकाबले पिछले क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पर एक्सपेंसेस कम होते हुए दिख रहे हैं, हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम होता हुआ दिख रहा है बिकॉज यहाँ पर एक्सपेंसेस थोड़े से ज़्यादा है, बट स्टिल वी यहाँ पर कंपनी लगातार सेल्स दे रही है। और जो यहाँ पर एक एक करोड़ का लॉस आता था ना, वो अभी घट के तीस लाख का हो गया है, और उसमें भी उनतीस लाख का हो गया है। अगर हम बाकी सारी अदर इनकम को इंक्लूड कर लेना, तो अदर इनकम को इंक्लूड करने के बाद नेट यहाँ पर प्रॉफिट आया है, एंड that is why यहाँ पर स्टॉक जो है सर्ज हो गया कितना परसेंट ऊपर। और तुम देख सकते हो सारी चीज़ें तुम्हारे आंखों के सामने है। यहाँ पर तुमने देखा कि सेल्स ग्रोथ थोड़ी सी खराब है, दस साल में माइनस तेरह परसेंट, पाँच साल में माइनस बाईस परसेंट, तीन साल में माइनस थर्टी वन परसेंट, और यहाँ पर जो नाइनटी परसेंट के माइनस में दिख रहा है। यहाँ पर स्टॉक के प्राइस में भी हमें पता चलता है, मैक्स चार्ट पैटर्न देखे तो तुम्हें पता चलेगा कि स्टॉक ने ऐसा कोई बड़ा उखाड़ा नहीं है इतने टाइम में, तो इतना कुछ रिटर्न्स नहीं दिया है। बट मैं अभी तुम्हें क्या क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, ओनली बिकॉज यहाँ पर सेल्स में इंक्रीमेंट कंटिन्यूसली हो रही है। I have been monitoring this stock from a since from a long time, and अभी हमें स्टॉक में इंक्रीमेंट होते हुए दिख रहा है। तीन से चार क्वार्टर में रुका, बट स्टिल यहाँ पर सेल्स इंक्रीज ही होते हुए दिख रही है। और एंड इसीलिए मैंने तुम्हें सजेस्ट किया, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि कंपनी जब भी यहाँ पर ब्रेक इवन पॉइंट पर आ जाती है ना, तब हम खरीदेंगे तो थोड़ा कम प्रॉफिट होता है। बट अगर हम जब यहाँ पर कंपनी थोड़े से लॉस में रिकवर होते हुए दिख रही है ना, तब हमने पकड़ लिया स्टॉक को किसी भी पॉइंट पर, तो ये ऊपर जाके मल्टी रिटर्न दे सकता है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ पर ये कल ही के दिन यहाँ पर TCS को यहाँ पर टक्कर देने चालू कर देगा, नहीं, लेकिन स्टॉक अगर डबल भी हो गया ना तुम्हें कितना अच्छा प्रॉफिट होगा। तुमने अगर पाँच सौ रुपये भी लगा दिए ना और अगर दस गुना हो गया या फिर बीस गुना हो गया कि सोचो the incredible amount of profit, and this is how we earn. यहाँ पर हमें साइड इनकम थोड़ी सी जनरेट करनी रहती है तो हम penny stocks की तरफ आते हैं। और मैं तुम्हें ये कहना चाहूँगा कि अपने दो परसेंट से ज़्यादा कैपिटल तुमने इसमें इन्वेस्ट नहीं करना है। अगर तुम्हारा कैपिटल सौ रुपये का भी है ना तो तुम्हें दो रुपये से ज़्यादा किसी भी पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करना है। तुम्हें देखना नहीं है कि साइज ऑफ द कैपिटल क्या है तुम्हारी, तुम्हें स्टार्टिंग में लर्निंग में फोकस करना है। वो कैपिटल जीरो भी हो जाएगा तो भी चलेगा। और यहाँ पर देखोगे कंपनी का रिजर्व्स कंटिन्यूसली यहाँ पर थोड़ा सा मतलब कंसोलिडेट ही कर रहा है। तुम देखोगे ज़रा भी कम नहीं हुआ है। कंपनी ने सौ करोड़ के ऊपर ही प्रॉफिट जनरेट करके दिया है। दो हज़ार चौदह से है ना, यहाँ पर तुम देखोगे रिजर्व्स जो है सौ करोड़ के ऊपर ही है। यहाँ पर कंपनी ने रिजर्व्स को कम ज़रा भी नहीं किया है, अपने रिजर्व्स को मेंटेन करके चलती हुई है। और शेयर कैपिटल एक बार थोड़ा सा बढ़ गया था दो हज़ार दस के बाद, लेकिन फिर बाद में यहाँ पर ग्रोथ देखने मिली ही नहीं, जो हमें अच्छी चीज़ पर दर्शाती है। शेयर कैपिटल बार बार इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होता है तो वो खराब चीज़ होती है, बट स्टिल एक बार हुआ था एंड उसके बाद से हुआ ही नहीं है। बोरिंग्स देखो तो बोरिंग्स इस क्वार्टर में बहुत ही कम हो गई है। ऑल्दो इसने रिजर्व्स को ज़रा भी हाथ नहीं लगाया और बोरिंग्स को पूरा आठ करोड़ से कम कर दिया, तो तुम आ, सोच सकते हो कि कितना अच्छा मैनेजमेंट इसका चल रहा है, फुल फॉर्म पे चल रहा है। I am not recommending this stock, I am just picking this up for your study purpose, ताकि तुम्हें डिसीजन लेने में थोड़ा आसान हो। मैं यहाँ पर तुम्हें penny stocks और बहुत सारे स्टॉक्स मिल जाएंगे, क्योंकि कई सारे स्टॉक्स है ना, हज़ारों स्टॉक्स मार्केट में लिस्टेड है एंड सारे स्टॉक्स यहाँ पर गार्बेज होते हैं, बट कुछ स्टॉक्स ऐसे होते हैं जो यहाँ पर गार्बेज में डायमंड होते हैं एंड वो सारे स्टॉक्स को हम पिकअप करके आपके लिए लाते हैं। तो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके हमें अप्रिशिएट कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें छोड़कर अगर तुम फिक्स्ड असेट्स देखो तो फिक्स्ड असेट्स में भी हमें यहाँ पर चौदह करोड़ से नीचे जाते हुए कभी नहीं दिखा है। यहाँ पर चौदह करोड़ से ऊपर गया है, थोड़ा सा बीच में गिरावट आ गई थी यहाँ पर चालीस पचास करोड़ से अड़तीस करोड़ और छब्बीस करोड़ और चौदह करोड़, तो मैंने थोड़ा सा गलत कह दिया। बट यहाँ पर तुम देखो मार्च दो हज़ार उन्नीस से, यानी एक साल से इसके फिक्स्ड असेट्स में ज़रा भी डिक्रीमेंट नहीं दिखा है। और हम यहाँ पर डेटा पकड़ रहे हैं पिछले एक साल का, पिछ-, क्योंकि पिछले एक साल से इसने बहुत ही अच्छा इंक्रीमेंट दिया है अपने शेयर के प्रॉफिट्स पे। बाकी सारी चीज़ों को छोड़ो, हम नेट, अ, यहाँ पर कैश फ्लो देखें तो कंपनी के पास बारह करोड़ का कैश फ्लो भी है जो कंपनी मेंटेन करके चल रही है, तो ये भी चीज़ें बहुत अच्छी है। बट स्टिल यहाँ पर देखो तो इन्होंने डेटा डे हाई रखा है। यहाँ पर तुम नज़र डालो एक बार, जो कंपनी दिखा रही है कि डेटा डे हाई है तो उन्होंने वो डेटा डे को कम किया है। हम यहाँ पर देखेंगे कि डेटा डे कम हुआ है, लेकिन डेटा डे कभी स्टेबल नहीं रहता है, कभी तीन सौ करोड़, तीन सौ करोड़, फिर सीधा ग्यारह सौ करोड़ हो गया, तो कुछ भरोसा नहीं है डेटा डे का। बट स्टिल ऐसा हमें कभी भी नेट सेल्स पे होते हुए नहीं दिखा है कि सेल्स ऊपर जा रही है और कभी अचानक से एकदम नीचे गिर गई और प्रॉफिट ऊपर जा रहा है और कभी अचानक से प्रॉफिट नीचे हुए, होते हुए दिख गया, तो ये सारी चीज़ें हमें देखने मिलती है।
सारी बातें छोड़ो, तुम यहाँ पर देखो प्रमोटर्स की होल्डिंग कितनी है। प्रमोटर्स 75% होल्ड करते हैं मार्केट शेयर का और एफ आई एस भी इसके अंदर इंटरेस्टेड है। तो तुम समझ सकते हो कि कितना अच्छा यहाँ पर शेयर है। ऑल दो बहुत ही छोटा शेयर है, अपने यहाँ पर उस पर इन्वेस्ट करना। नाम तो तुमने देख ही लिया होगा, अगर नाम नहीं देखा तो मैं तुम्हें बता दूँ, कंपकर सॉफ्टवेयर लिमिटेड। तो ये थोड़ा सा नाम ट्रिकी है, बट स्टिल तुम्हें ये आदत लगा देनी चाहिए। तुम अगर देखोगे तो स्टॉक प्राइस पूरा 10% से सर्ज हुआ एक दिन में। अब अगर ये इसी तरह से ऊपर जाते रहा तो हमें दिखेगा कि मैक्स चार्ट पैटर्न में जो इसने ऑल टाइम हाई लगाया है उसको एकदम जूम करके एक बार हम क्लिक कर लेते हैं कि ऑल टाइम हाई कितना लगा है, तो एक रफ आइडिया आ जाएगा ना, एस्टिमेट आ जाएगा। तो रफ आइडिया और एस्टिमेट के लिए मैं उसको कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने एडजस्ट कर दिया, 24.65 का दिखा रहा था हमें, 24.65 इसका ऑल टाइम हाई है। तो मुझे लगता है कि 25 को जब ये क्रॉस कर देगा तो मुझे लगता है ये एएसएम लिस्ट में आ जाएगा, क्योंकि तुम इसका मूवमेंट देख रहे हो, एक एक दिन में 10-10 परसेंट की मूव दिख रही है। अब मैं यहाँ पर कोई नेगेटिव बात नहीं कर रहा, बट स्टिल एएसएम लिस्ट में आना यानी खराब चीज़ नहीं होती है। ये 3 दिन से प्लस मूवमेंट दिखा रहा है और एक एक रुपये बढ़ रहा है। तो यहाँ पर अगर तुम्हें स्टॉक खरीदना है तो शायद ही तुम्हें यहाँ पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, बट अगर बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो तुम ये सारी चीज़ों को एनालाइज करते हुए इसके अंदर एंट्री ले सकते हो। बीएसई एनएसई दोनों पर लिस्टेड है, डिविडेंड यील्ड देता है, पी रेशियो बहुत ही कम है सेक्टर के मुकाबले, कंटिन्यूस ग्रोथ हो रही है सेल्स में, यहाँ पर बोरिंग रिड्यूस हो रही है, इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है, फिक्स्ड एसेट यहाँ पर कंसोलिडेट कर रही है, डेटर डे कम हो रहा है और मैनेजमेंट हमें अच्छा होता हुआ दिख रहा है। एनएसई पर डेटा देख ले तो एनएसई पर 99% की डिलीवरीज उठाई गई है, तो थोड़ा सा इसके अंदर ट्रेडिंग हो रही है। तो अगर तुम्हें इस स्टॉक को अच्छा लग गया तुम्हें स्टॉक और तुम्हें बाय करना है तो तुम स्टॉक को थोड़ा सा रुक कर बाय कर सकते हो, यानी मार्केट के खुलने के पहले और मार्केट के बंद होने के बाद एएम ऑर्डर लगा सकते हो। मार्केट के खुलने से पहले यानी 9 बजे के बाद तुम नौ सवा नौ बजे के पहले ऑर्डर लगा सकते हो, 9 बजे के बाद और सवा नौ बजे के पहले। तो ऑर्डर लगाने से तुम्हारा अगर लग गया तो अच्छा है, बट अगर नहीं लगा तो तुम ऑर्डर को कैंसिल करके पाँच साढ़े पाँच बजे ऑर्डर लगा सकते हो, जिससे तुम्हें दिखेगा कि सबसे ऊपर एएमओ लिस्ट के ऑर्डर्स में तुम्हारा नाम होगा। तो बाय चांस अगर कल मार्केट खुलता है और कुछ भी ट्रेडिंग होती है तो तुम्हारे पोर्टफोलियो में शेयर आ जाएंगे। तो ये ट्रिक भी अगर तुम्हें अच्छी लगी तो ये ट्रिक के लिए लाइक कर देना, और अगर लग गया शेयर तो मुझे कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताना और तुमने क्या डिसीजन लिया है, क्या इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए। देखिए यहाँ पर 3 लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, तो तुम समझ सकते हो कि कितने लोग यहाँ पर इंटरेस्टेड है स्टॉक को लेने में। ऑलमोस्ट 80% लोगों ने डिलीवरीज घर पे लेके गई है। अगर तुम भी उसमें से एक हो या फिर बनना चाहते हो या फिर बन चुके हो ये देखने के बाद, तो कमेंट सेक्शन में मैं तुम्हारे रिप्लाई सुनने के लिए एकदम तत्पर रहूँगा। टी ई पी एस हमें बहुत ही कम दिख रहा है, but still it is trying to improve it. PB ratio भी बहुत अच्छा दिख रहा है, एक वन पॉइंट जीरो थ्री, जो ये स्टॉक के लिए अच्छा है। आर ओ ई फोर है, जो ज़्यादा तो नहीं है, बट हम इस स्टॉक से यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखिए स्टार्टिंग में हमें अच्छी खासी ट्रेडिंग होते हुए दिख रही है। अगर तुम मेरी मानो तो तुम बी एस ई में ऑर्डर लगाना, क्योंकि जनरली जो भी ब्रोकर्स रहते हैं उन्हें यहाँ पर एन एस ई एक डिफ़ॉल्ट ऑप्शन रहता है। तो अगर तुम बी एस ई में चले जाओगे तो तुम्हें बी एस ई में ये प्लस आइकन देखने मिलेगा और शायद तुम्हारा शेयर बाय हो जाए। तो यही सारी चीज़ स्टॉक के अंदर हमें अच्छा बनाती है। ये जो अनाउंसमेंट हुई थी इसके सारी चीज़ों की, तो वो 12 को हुई थी रिजल्ट को, और उसके बाद से स्टॉक में तेज़ी आना चालू हो गई, जो तुमने देख लिया इनक्रेडिबल अमाउंट ऑफ तेज़ी ऑफ 10% एवरी डे। तो अगर तुम उसके लिए एलिजिबल होना चाहते हो तो तुम उसमें अंदर एंट्री ले सकते हो। एन एस ई के जैसा बी एस ई में भी यहाँ पर 80% की यहाँ पर मूवमेंट दिख रही है। बाकी सारी चीज़ें हमें पॉजिटिव दिख रही है। मैकडी भी बुलिश मोमेंटम दिखा रहा है, के एस टी भी बुलिश मोमेंटम दिखा रहा है, R S I bearish momentum पे है, बट दैट इज़ ओके. तो अगर तुम्हें ये एनालिसिस अच्छा लगा सो अगर तुम बाय करने चाहते हो तो बाय कर लेना, और अगर बाय हो जाए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, it will be really nice of you. अगर तुम्हें ऐसे और वीडियोस चाहिए तो तुम कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। I am always a comment away from you. जय हिंद, जय भारत।